Good evening all of you. आज एक ऐसे टॉपिक पर बात करते हैं जो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज हम डिस्कस करेंगे संविधान के बारे में, यानी कि हमारा constitution, संविधान हमारा क्या है, उसकी विशेषताएं क्या है, अगर संविधान समझना है आपको तो उसकी परिभाषाएं क्या है, हमारे विद्वानों ने क्या-क्या परिभाषाएं दी हैं, इन सभी बातों को हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का जो टॉपिक हमारा वो है आपका संविधान। अब संविधान के बारे में बात कर लें तो जो मुख्य तौर पे संविधान की बात करूं मैं तो आप सभी को थोड़ा डिस्कस करेंगे तो इसके परिभाषा के बारे में बात करूं मैं तो ध्यान दीजिएगा। इसकी जो डेफिनेशन है वो क्या है, आप संविधान को अगर डिस्कस करेंगे तो आप चाहे लिख सकते हैं, चाहे आप सुन के भी इसको याद कर सकते हैं। संविधान का जो तात्पर्य है वो क्या है, संविधान का तात्पर्य उन सभी लिखित और अलिखित, अभी एक एक पॉइंट को मैं डिस्कस करते हुए चल रहा हूं, अलिखित नियमों कामा विनियमों, यानी नियमों और विनियमों, ये समझिएगा नियम और विनियम क्या होते हैं। नियम आप सबको पता है, रूल्स। अब रूल्स क्या होते हैं, नियम आप सरल शब्दों में ये समझ लीजिए, एक ऐसा जो सूचना हो जिसमें आपको ये पता हो आप क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो, उसी के अंतर्गत आपको नियम बताता है। उसी का जो सब पार्ट है वो विनियम, विनियम का ही हिस्सा हो सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तथा उसके संग्रह से है जिसमें किसी, किसी भी राज्य का राज्य के शासन का गठन होता है। इसी में ध्यान दीजिएगा, शासन का गठन होता है। और अन्य विद्वानों की बात करूं मैं तो आपने एजी गार्डनर को पढ़ा होगा, यानी एक गार्डनर हमारे वैज्ञानिक हैं, बहुत बड़े पॉलिटिशियन रह चुके हैं, विद्वान रह चुके हैं। तो उन्होंने बताया था कि संविधान जीवन का वह मार्ग है जिसे राज्य ने अपने लिए अपनाया है। ऐसा नहीं है राज्य ने अपने लिए अपनाया है, राज्य में समस्त व्यक्ति जो होते हैं, विशेष तौर पे हम सभी, आप सबके लिए एक रूल है।
और आज बात करते हैं कुछ और आगे भारत के संविधान के बारे में। मैं सिर्फ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे मेंशन करूँगा, बाकी चीज़ें आप समझते हुए चलें। तो चलिए, ये परिभाषा थी संविधान का तात्पर्य उन सभी लिखित अलिखित नियमों विनियमों तथा उसके अन्य जो अन्य चीज़ें इसमें इंक्लूड कर सकते हो आप, उसके संग्रह से है जिसमें किसी भी राज्य के शासन का गठन होता है, शासन का संचालन किया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं तो मैं चर्चा करूंगा भारत के संविधान के बारे में। तो हमारा जो संविधान है वो क्या था, किस तरह था, आप सभी को पता है कि हमारा संविधान आज़ादी के बाद हमें संविधान की ज़रूरत पड़ी क्योंकि हमारे देश में कोई कानून नहीं थे। तो जब हमारा संविधान प्रारंभ हुआ उसके बाद 26 नवंबर यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो गया, यानी पूर्ण रूप से बन गया था। इसी को हम संविधान दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तभी से हम 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाने लगे। अब संविधान दिवस भी इसी डेट पे मनाते हैं हम। ये संविधान लागू कब होता है आप सबको पता होगा, 26 जनवरी 1950 को हमारा ये लागू हुआ संविधान। तब से आप इसको गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, ये गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब संविधान बनने में वक्त जो लगा, समय जो लगा, वो लगा दो वर्ष ग्यारह माह और ये अठारह दिन। ये संभावित है, सभी विद्यार्थी पहले से भी जानते रहे होंगे। कुछ ऐसी बातें हम डिस्कस करते हैं संविधान में। और क्या है, आप सबको पता था कि जो हमारे प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, प्रारूप समिति के ये अध्यक्ष थे, ये थे आपके भीमराव अंबेडकर, यानी बी आर, यहाँ पे अंबेडकर को हम मेंशन कर देंगे। चलिए, तो बी आर अंबेडकर समझ लीजिएगा। इसी प्रकार अगर आप संविधान सभा के अध्यक्ष की बात करें, संविधान जो सभा के अध्यक्ष थे ये कौन थे, यानी संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अब खैर ये तो कुछ बाहरी चीज़ें भी आपको मैं बता रहा हूँ, आप इसको थोड़ा डीपली समझिएगा, डीपली डिस्कशन करें तो क्या-क्या चीज़ें और इंक्लूड कर सकते हो संविधान में। संविधान में जो आपको मूल अधिकार प्रदान किए गए, यानी मूल अधिकार की बात करें तो आपको ये छह मूल अधिकार दिए गए। इससे पहले प्रदान तो इसे सात किया गया था, सात मूल अधिकार दिए गए थे, लेकिन एक जो संपत्ति का अधिकार था वो संविधान ने हटा दिया था, यानी उसमें संशोधन करके उसको हटा दिया गया। ग्यारह आपके मूल कर्तव्य हैं, ग्यारह आपके मूल कर्तव्य हैं, ये जानिएगा। और प्रारंभिक जो ये तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, और इसको 22 अनुसूचियों में बांटा गया है। अनुसूचियों की बात करें तो 22 है और इसको 12 भाग में डिवाइड करते हैं। वर्तमान में आपके संविधान में 470 अनुच्छेद हैं, याद रखिएगा, सभी लोग ध्यान देंगे। इस टाइम आपके संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? 470 वर्तमान में, जो भी आपका लेटेस्ट अपडेट है, इसके बारे में बात करें। अब थोड़ा और डिस्कस करते हैं संविधान के बारे में। हमारा संविधान दुनिया का सबसे बड़ा संविधान माना जाता है। ये दुनिया का सबसे लिखित, एक लिखित सबसे बड़ा संविधान है हमारा। आइए इसके बारे में कुछ और बातें करते हैं। इसकी विशेषताओं की अगर बात करें तो एक छोटा सा ट्रिक आप हमेशा याद रखिए। संविधान की अगर विशेषताएं होंगी तो इसका एक छोटा सा ट्रिक हमेशा याद रखिए, विशेष तौर पे उन विद्यार्थियों के लिए। जैसे आप एक लंबे तरीके से पढ़ते हैं, आप एक एक हेडिंग अगर आप पूरा लाइन टू लाइन चलेंगे तो आपको वक्त लगेगा। सीधा सा फंडा है, एक क्या करिएगा, संविधान का जो विशेषता है, मैं थोड़ा स्पेस लेना चाहूँगा यहाँ पे, ऊपर का कुछ पार्ट मैं इरेज कर रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, सभी बच्चे ध्यान दें। बाकी इसका डेफिनेशन आप I think थोड़ा पॉज करके, थोड़ा रुक के, वीडियो को रोक करके लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में। और इस तरह के तमाम वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मैं आपके लिए बेहतर मेहनत करना चाहता हूं और आप लोग समर्थन करते रहें, बेहतर सपोर्ट देते रहें, बस इन्हीं उम्मीद के साथ। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन भी आप प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई सूचनाएं, नई जानकारियाँ, एक अच्छी तैयारी आप कर सकें। चलिए तो प्रारंभ करता हूँ बेटा। इसकी विशेषताओं की बात करें तो जो हमारा संविधान है, संविधान की विशेषताएं अगर एग्जाम में वैसे ये बहुत बार पूछा जा रहा है अभी, विशेष तौर पे जो हमारे सिविक्स स्ट्रीम है, यानी जिन बच्चों ने सिविक्स ले रखा है, इंटर के स्टूडेंट है या अभी हाई स्कूल में, जिनका जो नागरिक शास्त्र है, चाहे वो प्राइमरी लेवल का स्टूडेंट हो यानी जूनियर का भी हो, वहाँ भी नागरिक नागरिक शास्त्र है, उसके बारे में कभी ये संविधान की विशेषताएं थोड़ी बहुत पूछी जाती हैं। लेकिन इसका एक बेहतरीन ट्रिक है, उस ट्रिक को आप फॉलो करिएगा तो आपका बहुत अच्छे से आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हो। तो चलिए ये ट्रिक क्या है, ट्रिक इस तरह लिख लो, यानी लो ली, ऐसे लो ली सा और का, फिर धा और फिर ए, लो ली स क धाए, फिर लिख देंगे आप क्या, मूल। अब इसमें एक, एक छोटा सा मैंने अभी एक ट्रिक आपके लिए कंपोज किया है, ये ट्रिक मैंने आपके लिए बनाया है। इसको अगर आप बेहतरीन तरीके से मेहनत कर गए, ये आपने ट्रिक अगर आपने पेपर के दरमियान इसको याद रखा तो मान लीजिए आपका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस हो जाएगा। आप अच्छा प्रयास करें, अच्छी तरह मेहनत करें। तो चलिए एक एक पॉइंट में मैं डिस्कस करता हूँ आगे। ये जो लो होता है इसको क्या कहेंगे आप, ये हमारा संविधान है लोक प्रभुता पर आधारित है। किस पर आधारित है? लोक प्रभुता पर आधारित है। अब आप समझ रहे होंगे कि लोक प्रभुता क्या होती है।
ये सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय का जो फंडा है हमारे संविधान का, सबका भला हो, ऐसा हमारा संविधान है भाई। आपका दूसरा है ली, ली से आप क्या कहेंगे, लिखित है हमारा संविधान। जो हमारा संविधान क्या है, लिखित संविधान है। चलिए बने रहिए भाई कंटिन्यू, और आप अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं चैनल। और आपका अगला टॉपिक है आपका सा। अब संवैधानिक क्या है, ये एकात्मक की है कहानी, यानी सा से आप क्या करेंगे, संवैधानिक उपचार। ये संवैधानिक उपचार क्या है, आप संशोधन करते हो, दे, आए दिन देख देख रहे होंगे आप लोग कि हमारे देश में जैसे अभी धारा 370 में संशोधन करके उसके परिवर्तन कर दिए गए, वहाँ हटा दिया गया। कुछ नियम ऐसे थे जो इवन होने नहीं चाहिए, लेकिन हमारी सरकार ने जो भी विगत अभी वर्तमान में जो सरकार है, जो भी प्रयास था उसको वहाँ परिवर्तित करके रख दिया गया। आगे पे यहाँ देखेंगे का से आपका हो जाएगा कठोर संविधान। भाई कठोर संविधान है हमारा संविधान, कठोर भी है। अब मैं थोड़ा फास्ट लिख रहा हूँ ताकि कवर कर पाऊँ। कठोर संविधान की बात करें, यहाँ कठोर भी है और थोड़ा लचीला भी है, यानी हमारे यहाँ अगर कोई गुनाह करता है तो एक अंतिम विकल्प होता है। यदि किसी को फांसी की सजा होती तो अंतिम ऑप्शन राष्ट्रपति को वो पत्र लिख सकता है, माफीनामा। अगर वो माफ़ कर देता तो उसकी सजा रुक जाती है। चलिए खैर आगे डिस्कस करते हैं। धा से आपका होगा धर्मनिरपेक्ष। क्या होगा, धर्म निरपेक्ष। ये सबसे महत्वपूर्ण है, धर्मनिरपेक्ष। और आगे थोड़ा स्पेस बनाते हैं बच्चों। चलिए, तो टॉपिक तो इसके बारे में काफ़ी कुछ डिस्कशन करना है, बट अभी मैं थोड़ा कम समय में आपको अधिक बताने की कोशिश करता हूँ। चलिए, तो ए से आ जाएगा आपका एकात्मक, यानी एकल नागरिकता भी लिख सकते हो, एकल नागरिकता। अब एकल नागरिकता के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। ये आपका जो हमारे संविधान में है, ये बिलोंग करता है इंग्लैंड से। कहाँ से? इंग्लैंड से। ये हमारा ब्रिटिश के संविधान यानी इंग्लैंड के संविधान से एकल नागरिकता ली जाती है। भारत में रहने वाला वह कोई भी व्यक्ति भारत के किसी भी कोने में रहता हो, वो भारतीय कहलाता है। आगे इसी क्रम में मूल अधिकार, यानी आपका मूल से बनता है मूल अधिकार। तो ये कुछ महत्वपूर्ण ऐसी चीजें थी जो आप तैयार कर सकते हो। मतलब आप एक छोटे पैटर्न पे आप कम समय में अधिक तैयारी कैसे करेंगे, किस तरह आप बेहतर अपने आप को परफॉर्मेंस दे पाओगे एग्जाम में, किस तरह आप लिखोगे जा करके, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने थोड़ा डिस्कस किया है यहाँ पे। तो आप ईमानदारी से मेहनत करते रहें। और बातें संविधान से जुड़ी हुई मैं आपको शेयर करता हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, और आप अपने फ्रेंड सर्कल में ये हमारे वीडियोस को शेयर करें ताकि लोग हमसे जुड़ सकें। और ज़रूर बताना, कमेंट में अपने फीडबैक ज़रूर मेंशन करें किस तरह आपको लगा ये वीडियो। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, शुभ रात्रि।